दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सबको बताने वाला हूं कि कैसे आप ऑनलाइन ayushman operator id के लिए registration कर सकते हो और आईडी बनाने के बाद आप जो है किसी का भी ayushman card बना सकते हो या फिर अगर आप डाउनलोड करना चाहो तो डाउनलोड भी कर सकते हो, कुछ चेंज करना चाहो या फिर किसी का नाम ऐड करना चाहो तो आप उसमें नाम भी ऐड कर सकते हो। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को और मैं आप सभी को ayushman operator id registration करने का पूरा प्रोसेस बताता हूं। लेकिन दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी को बता दूं, अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से एक लाइक कर दीजिए और साथ में ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों आगे भी मैं आपको ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो देता रहूं। आइए दोस्तों आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों ayushman card operator id बनाने के लिए सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पे आ जाना है beneficiary dot N H A dot G O V dot in पे। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप उस पर क्लिक करके सीधे इस वेबसाइट पे आ सकते हो। यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है, आप यहाँ पे देख सकते हो log in as a beneficiary और ऑपरेटर, तो आपको ऑपरेटर पे क्लिक कर देना है। और अभी तक हमारा कोई भी अकाउंट नहीं है तो आपको यहाँ पे नीचे ऑप्शन मिल जाएगा if you don't have an account please sign up. तो आपको क्या करना है, जो साइन अप का बटन है इस पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपसे आपका आधार नंबर मांगा जाएगा, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे अपना आधार नंबर डाल देना है। उसके बाद आपको जो वैलिडेट का बटन मिलता है इस पे क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप वैलिडेट वाले बटन पे क्लिक करोगे तो आपका आधार सक्सेसफुली वैलिडेट हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे दूसरा ऑप्शन मिल जाता है ई के वाई सी मॉडल का, तो आपको यहाँ पे आधार ओटीपी सिलेक्ट कर लेना है, क्योंकि अगर आप फिंगरप्रिंट सिलेक्ट करते हो तो आपके पास बायोमेट्रिक मशीन होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों अगर आप ये पढ़ना चाहते हो तो पढ़ सकते हो और उसके बाद आपको अलाउ पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों जैसे ही आप अलाउ पे क्लिक करोगे तो आपके आधार से जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर जाए रहेगा उस पर सिक्स डिजिट का एक ओटीपी आएगा। तो जल्दी से आपको क्या करना है, ओटीपी यहाँ पे फिल कर देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने ओटीपी फिल कर दिया है। ओटीपी फिल करने के बाद जो सबमिट का बटन है इस पे क्लिक कर देना है और जैसे ही आप सबमिट वाले बटन पे क्लिक करोगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो आपका डिटेल अपने आप ये कैप्चर कर लेगा। और कैप्चर करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो सबसे ऊपर आपका नाम, फिर आपका जेंडर, आपकी एज, फिर आपका यहाँ पे एड्रेस आ जाएगा। करंट एड्रेस इज सेम, मतलब आपका अगर करंट एड्रेस आधार कार्ड से सेम है तो आपको इस पे टिक कर देना है, अगर नहीं है तो आप खुद से भी भर सकते हो, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे आपका फोटो दिख जाएगा। अगर आप अलग से कोई अपना फोटो अपलोड करना चाहते हो तो यहाँ पे आप अपलोड वाले बटन पे क्लिक करके अपना दूसरा फोटो भी अपलोड कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अपना ईमेल आईडी लिखना है और उसको वैलिडेट करना है, फिर मोबाइल नंबर लिखना है। तो जल्दी से मैं अपना ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर लिख लेता हूँ, उसके बाद आगे का प्रोसेस आप सभी को बताता हूँ। अब दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने अपना ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर लिख दिया है। इसके बाद आपको जो ये वेरीफाई वाला बटन मिलता है इस पर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही वेरीफाई वाले बटन पर क्लिक करोगे तो ये आपका वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर भी वेरीफाई कर लेना है। वेरीफाई करने के बाद आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आ जाएगा जो कि यहाँ पे आपको फिल करना है। तो जल्दी से ये भी ओटीपी मैं जो यहाँ पे फिल कर देता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने ओटीपी फिल कर दिया है। ओटीपी फिल करती है लोडिंग लेने लगेगा। अब दोस्तों ओटीपी फिल करने के बाद आप जैसे ही नीचे की तरफ आओगे तो आपको यहाँ पे एक एड रोल का सेक्शन मिल जाता है, जिसमें कि सबसे पहले आपको पेरेंट एंटिटी सिलेक्ट करनी है। तो यहाँ पे आपको बहुत सारी एजेंसी मिल जाती है, आप उसमें जो भी सिलेक्ट करना चाहते हो सिलेक्ट कर सकते हो। बहुत सारे स्टेट का भी नाम मिल जाता है आपको। अभी के लिए हम यहाँ पे यूपी सिलेक्ट करेंगे। अब दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पे यूपी सिलेक्ट करोगे उसके बाद आपका एंटिटी टाइप आ जाएगा। तो एंटिटी टाइप पे हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे कार्ड क्रिएशन एजेंसी और उसके बाद दोस्तों जो एंटिटी नेम है इसमें हम सिलेक्ट कर लेंगे सीएससी। और यहाँ पे यूजर रोल में आप यहाँ पे देख सकते हो एडमिन, एजेंसी ऑपरेटर और ऑपरेटर बीआईएस। तो हम यहाँ पे एजेंसी ऑपरेटर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एप्लीकेशन का एक ऑप्शन मिल जाता है, तो आप इस पे क्लिक करोगे आपको बीआईएस का ऑप्शन मिल जाएगा, ये आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे ऐड वाले बटन पे क्लिक कर देना है और जैसे ही आप ऐड वाले बटन पे क्लिक करोगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये सक्सेसफुली ऐड हो चुका है। इसके बाद आप थोड़ा सा नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पे यूजर क्रीडेंशियल का ऑप्शन मिल जाता है आपको। आपको यहाँ पे अपना एक यूजर नेम क्रिएट करना है। उसके बाद जो भी आप अपना पासवर्ड बनाना चाहते हो वो बना सकते हो। तो जल्दी से मैं यहाँ पे यूजर नेम और पासवर्ड लिख लेता हूँ, उसके बाद आगे का प्रोसेस आप सभी को बताता हूँ। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने यूजर नेम लिख दिया और पासवर्ड लिख दिया है। इसके बाद जो सबमिट का बटन मिलता है, इस सबमिट वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है और जैसे ही आप सबमिट वाले बटन पे क्लिक करोगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो account created, your account has been created, however role has been sent for approval. ठीक है, log in to track the status. तो आपको यहाँ पे ओके वाले बटन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों लॉगिन करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना यूजर आईडी जो आपने बनाया था वो डाल देना है, या फिर आप चाहो तो अपना मोबाइल नंबर भी डाल सकते हो। उसके बाद दोस्तों आपको जो वेरीफाई का बटन मिल जाता है इस पे क्लिक कर देना है और वेरीफाई जैसे ये हो जाएगा ऑथेंटिकेशन मोड, तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है पासवर्ड, मोबाइल, आधार ओटीपी और फिंगरप्रिंट। तो आपको मोबाइल सिलेक्ट कर देना है क्योंकि दोस्तों सबसे सिंपल जो है मोबाइल ही है। आप चाहो तो पासवर्ड डाल के भी कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल पे ओटीपी आ जाएगा सिक्स डिजिट का, तो आपको जल्दी से क्या करना है यहाँ पे अपना ओटीपी भर लेना है। ओटीपी भरने के बाद आपको नीचे कैप्चा ऑप्शन मिल जाता है, इसमें आपको कैप्चा भर लेना है और कैप्चा भरने के बाद आपको जो लॉगिन का बटन मिलता है इस पे क्लिक कर देना है। दोस्तों लॉगिन करने से पहले मैं आप सभी को एक बात बताना चाहता हूँ कि लॉगिन करने से पहले आपके मोबाइल पे आपने जो मेल आईडी डाला था उस पर एक लिंक जाएगा जिस पे क्लिक करके आपको वेरीफाई कर लेना है। उसके बाद आप जैसे ही लॉगिन करोगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये थोड़ा सा लोडिंग लेगा। अब दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो सक्सेसफुली लॉगिन हो चुका है। यहाँ पे आपका नाम दिख जाएगा, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपकी जो उम्र है वो दिख जाएगा, आपका जो मेल हो फीमेल ये दिख जाएगा और आप किस स्टेट से हो ये भी दिख जाएगा। उसके बाद स्टेटस में आप देख सकते हो अभी पेंडिंग दिखा रहा है। जैसे ये अप्रूव हो जाएगा तो दोस्तों इसी वेबसाइट पे लॉगिन करके आप यहाँ से किसी का भी ayushman card बना सकते हो या फिर उसमें नया मेंबर ऐड कर सकते हो या फिर कुछ चेंज करना चाहो तो चेंज भी कर सकते हो।